मैं आयूशी मादवितनी केटन स्कूल के छात्रा अपनी कविता प्रस्तोत करती हूँ नौ महीने मुझे गर्ब में रखकर पलपल कष्ट सहेमा बच्चों के लिए सब कुछ सहती खुद रहे ना रहेमा उंगली पकड कर चलना सिखाया जब भी गिरे तो संभलना सिखाया मा और मा का प्यार निराला उसने ही है मुझे संभाला सुभा सवेरे मुझे उठाती प्यारे नमों से मुझे बुलाती भेचती रोज है मुझे स्कूल प्यार है जैसा उसका फूल पौश्टिक भोजन मुझे खिलाती ग्रिह कार्य पूरा करवाती जब मैं करता कोई गलती समझाने की कोशिश करती मुझे पर गुसा जब है आता दो मिंट में उड़ भी जाता मुझे देती है हर चीज का ग्यान रगती है मेरा पूरा ध्यान हजारों दुख सहती है मा फिर भी कुछ ना कहती मा बच्चे जैसा मर्जी व्यवार करें फिर भी इस मा का प्यार कभी न गटे फिर आकिर में बूरी हो जाती बच्चों पर वे बोज बन जाती जिस मा ने बच्चों को पाला उन्ही बच्चों ने उसे घर से निकाला की खुशी में बच्चे मां को भूल जाते , बच्चे मां को समझना पाते , बोद समझकर वृद आश्रम छोडाते , फिर भी मरते मरते मां के मुख से एक ही बाद मेरा बच्चा जीए सारी खुशियों के साथ एहसान वो किसी का लेती नहीं बद्वा कभी बच्चों को देती नहीं